दोस्तों, मेरे पीछे आप देख रहे हैं कि हरा चारा लगा हुआ है। तो आज की जानकारी हरे चारे के ऊपर ही रहने वाली है। बहुत सारे हमारे भाई कंटिन्यूअसली कमेंट कर रहे थे कि भैया हरा चारा पे वीडियो बनाइए। जो कल भी मैंने वीडियो डाला है उस पर भी ये कमेंट देखने को मिला है, परसों भी, यानी इधर के जितने भी वीडियो है उसमें दो चार कमेंट ऐसे आ ही रहे हैं, साथ ही साथ व्यक्तिगत मैसेज भी आ रहा है। तो आज हम इसी पे वीडियो बनाएंगे कि बकरी पालन में हरा चारा का क्या महत्व है और अगर 50 के आसपास अगर आपके पास बकरियां हैं तो कितने एरिया में आपको हरा चारा लगाना है, कौन सा हरा चारा लगा सकते, कौन कौन से हरे चारे का उपयोग आप अपने बकरी पालन के मॉडल में कर सकते हैं। ऐसे तमाम महत्वपूर्ण जानकारी अभी आगे वीडियो में मिलेगी। मैं बता दूं कि अभी आप जिस किसान से मिलने वाले हैं उनके पास तीन वर्षों का अनुभव है और बकरी पालन में काफ़ी अच्छे मुकाम पे आज ये हैं। आज इनके फार्म में जो बकरियों की संख्या है 110 प्लस है। तो कंप्लीट जानकारी आज इन्हीं से लेंगे। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस वीडियो को फेसबुक या इंस्टा के पेज पे देख रहे हैं तो पेज को जरूर फॉलो कर लीजिएगा। अगर यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, Stellar Farming पे आपका स्वागत है।
Thank you sir, आपका भी स्वागत है।
अपना नाम और पूरा पता हमारे दर्शकों को बताइए।
नाम निशिकांत सिंह हुआ, गांव कैरिया हुआ, पंचायत कैरिया हुआ, कहलगांव थाना हुआ, भागलपुर जिला में पड़ता है ये गांव।
ये जो गांव है वो भागलपुर जिला में पड़ता है। आपसे एकदम 500 मीटर के दायरे में ही झारखंड भी है।
यहाँ पाँच पाँच कदम में झारखंड है, पाँच कदम में।
बिल्कुल। और यहाँ से जस्ट सटे जो है, अगर पाँच कदम की दूरी पे आप चलेंगे, पाँच से दस कदम की दूरी तो गोड्डा जिला शुरू हो जाता है।
गोड्डा जिला, गोड्डा जिला स्टार्ट हो जाता है।
तो सर आज हम इतनी दूर आपके पास आए हैं, सर आज इतनी दूर हम आपके पास आए हैं, आपके पास काफ़ी अच्छा अनुभव है और हमारे दर्शक जो हैं, जो ऐसे भाई हैं बकरी पालन करने की योजना बना रहे हैं, कुछ ऐसे बकरी पालक हैं जिनके मन में ये सवाल उठता है कि हरा चारा के बारे में वो जानना चाहते हैं, तो आप अपने अनुभव के आधार पे, आपके पास एक अच्छा अनुभव, इसीलिए हम आपके पास आए हैं।
जी जी।
तो सबसे पहले ये बताइए सर कि बकरी पालन में हरे चारे का क्या महत्व है?
बकरी पालन हरा चारा बहुत ज़रूरी है। बिना हरा चारा के बकरी पालन नहीं कर सकते हैं।
हम्म,
इससे ये कहते हैं कहते हैं स्टॉल फीड पे रखने के लिए तो हरा चारा बहुत ज़रूरी है।
हम्म,
और इस, इसके बिना तो हरा चारा का उपाय कोई उपाय नहीं है।
हम्म,
इससे ग्रोथ भी अच्छा करेगा, आपको मिनरल मिक्सचर का बचत करेगा, बहुत तरह का फैसिलिटीज़ में मिलेगा आपको।
हम्म। साथ में जो आप फीडिंग कॉस्ट पे जो आपका खर्च होता है, कोई बोलते हैं पच्चीस रुपए तीस रुपए, उसकी भी बहुत हद तक आप कॉस्ट कटिंग हरे चारे को लगाकर कर सकते हैं।
जीरो परसेंट पर ला सकते हैं इससे, हरा चारा से कोई खर्च नहीं है।
यानी अगर हरा चारा कोई अगर लगाते हैं अपने खेत में और बकरियों के लिए या डेयरी farming के लिए भी अगर कोई हरा चारा लगाते हैं तो उनका जो फीडिंग कॉस्ट है वो जीरो हो जाएगा।
हाँ, हंड्रेड परसेंट जीरो हो जाएगा खर्च।
सर ये बताइए, बकरी पालन आप कितने दिन पहले किए थे?
तीन साल से स्टार्ट किए हुए हैं बकरी पालन, तीन बार से पालन हो गया स्टार्ट।
तीन वर्ष हो गए बकरी पालन किए हुए। तो अभी वर्तमान में कितने जानवर हैं आपके पास?
एक सौ दस है, तो दस पीस है। हाँ, प्लस है।
110 प्लस है आपके पास। तो उतना नहीं, लेकिन हम एक मोटा मोटी जानकारी लेना चाहते हैं आपसे कि अगर कोई मान लीजिए पचास बकरी रखता है, कोई अगर पचास बकरी जिनके पास है तो कितने एरिया में कितने एरिया में उनके पास हरा चारा होना चाहिए?
हम्म। कम से कम दस कट्ठे में होना चाहिए कम से कम दस से जितना अधिक लगाइए और अच्छा रहेगा। दस से पंद्रह कट्ठा।
दस कट्ठा में अगर कोई हरा चारा लगाते हैं तो पचास बकरियां उसमें आराम से पल जाएंगी।
हाँ हंड्रेड परसेंट पल जाएगी।
अभी आप कौन कौन हरा चारा अपने खेत में लगाए हुए हैं?
सूडान लगाए हुए हैं सुपर नेपियर लगाए हुए हैं और दशरथ घास लगाए हुए हैं और मुरंगा लगाए हुए हैं।
तो ये सब जो है घास का आप उपयोग करते हैं अपने जानवरों को जो रखते हैं उसके खिलाने में।
जी। जी सर जी सर सब सब खिलाते हैं।
तो क्या सर कौन कौन सा घास जो है, अगर मान लीजिए कि ऐसा होता है जैसे सूडान वगैरह है तो आप लगाते हैं तो छः सात महीने पाँच महीने काटते हैं, लेकिन ये सब तो बहुत दिनों तक चलता है, तो कौन सा घास कितने दिनों तक उपयोग कर सकते हैं इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
सूडान के आप दो दो महीना काट सकते हैं ये जो है सुपर नेपियर है मल्टी चारा ही है। आपको साल आठ साल तक काट सकते हैं इसको हम।
हम्म।
ये हम तीन साल से भी काट रहे हैं चारा को।
ये जो आप नेपियर लगाए हैं तो ये तीन वर्ष से आप इसकी कटाई कर रहे हैं, अभी और कितने दिन इसको काटेंगे?
तीन साल से कटाई कर रहे हैं। ये बरसात तक काटेंगे उसके बाद बंद कर देंगे दो महीना इसको। बरसात तक काटेंगे। वही आठ आठ से दस कटिंग होगा आठ से दस कटिंग होगा साल में।
यानी आठ से दस कटिंग एक साल में करते हैं और ऐसे करके चार पाँच साल काट सकते हैं।
साल में कर लेंगे। जी सर जी सर।
और इसके अलावा दूसरा कौन सा घास बताया आपने?
सुपर ये कहते हैं दशरथ दशरथ घास है सूडान है।
तो दशरथ घास कितने दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं?
दशरथ घास वही पचहत्तर दिन बाद हो जाता है खाने लायक। हाँ पहला पहले बार पचहत्तर दिन लगता है उसके बाद पच्चीस दिन तीस दिन में काटते रहिए आप उसको।
पचहत्तर दिन बाद। वो कितने वर्ष तक चलेगा?
वो भी चार से पाँच साल चलता है।
चार से पाँच वर्ष उसका भी कर सकते हैं। मतलब एक बार लगाइए तो आप एकदम टेंशन फ्री हो जाएंगे चार पाँच वर्ष के लिए आराम से। खाली बस उसको एक साइड से काटते रहिए, फिर जब एंड में पहुंचे तो फिर पहले जो आपने कटिंग की थी वो फिर तैयार हो जाता है।
जी सर जी सर।
तो ये सब दोस्तों ऐसे करके आपको हरा चारा जो है आप खेत में लगा सकते हैं और आप देख सकते हैं कि पूरा जो है एरिया हरा चारा का है। तो सर नेपियर में भी तो बहुत सारे कौन कौन से होते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए, ये कौन सा नेपियर है?
ये ये कहते हैं सुपर नेपियर है।
हम्म।
लाल
और बहुत सारा है, रेड नेपियर है और फाइव कौन कौन फोर जी नेपियर ऐसे करके होता है, क्या क्या होता है हमारे दर्शकों को बताइए।
फाइव जी है फोर जी है रेड नेपियर है ताइवान नेपियर है बांग्लादेशी नेपियर है बहुत नेपियर है लेकिन हमको सबसे अच्छा ये लगा सुपर नेपियर अभी तक। सुपर नेपियर
तो सब नेपियर में सबसे अच्छा सुपर नेपियर होता है
हाँ, सबसे अच्छा अच्छा ग्रोथ भी है और खाता भी बहुत अच्छा उससे बकरी है।
और इसको लगाने में भी कोई टेंशन नहीं, आराम से इसका जो डंठल होता है वही तो लगता है।
जी सर इसका नीचे का पोर्शन लगा जाता है केतारी कैसा लगाया जाता है इसको।
हम्म। तो दोस्तों अगर कोई मान लीजिए कि नहीं को अगर नेपियर वगैरह की ज़रूरत पड़े या आप हरा चारा के बारे में कोई जानकारी चाहते हैं तो सर का नंबर भी दिया हुआ है, आप इनसे संपर्क करके हरे चारे के बारे में या बकरी पालन के बारे में बहुत सारा आइडिया ले सकते हैं।
जी सर जी सर।
सर अब एक कॉमन सा जो है चीज़ आपसे जानना चाहते हैं, जो बकरी पालन लोग करते हैं तो उसमें फीडिंग कॉस्ट का कैसे लोग सही तरीके से मैनेजमेंट कर सकते हैं जिससे उनको खर्च भी कम पड़े और बकरियों का ग्रोथ भी है अच्छा हो, तो वो अपने अनुभव के आधार पर बताइए।
सूखा चारा थोड़ा मसूर भूसा का भूसा का व्यवस्था कर लीजिए, फिर हरा चारा मिला के देते रहिए, सबसे अच्छा है, सस्ता भी पड़ेगा, ज़ीरो खर्च भी बैठेगा आपको।
अगर मान लीजिए सर कि सिर्फ हरा चारा खिलाएंगे तो क्या उस पर बकरियां ग्रोथ नहीं करेंगी या क्या कोई दिक्कत है?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तभी अच्छा सूखा चारा जो बहुत ज़रूरी है आपको बरसात के लिए, ठंडा बरसात ठंडा दिन के लिए सूखा चारा रखना ही होगा आपको। सेवेंटी परसेंट आपको हरा चारा और थर्टी परसेंट सूखा चारा का व्यवस्था करना ही होगा आपको। डेली यूज़ करिए और अच्छा रहेगा बकरी आपका।
तो इस तरीके से इस रेशियो में बकरी बकरियों को देना सही रहेगा, तभी बकरियां ग्रोथ भी करेंगी।
जी सर, जी सर।
ये तो सर हरा चारा और सूखा चारा का रेशियो आपने बताया, दाना वगैरह भी खिलाना होता है क्या?
दाना वही सौ ग्राम डेली एक बकरी को, एडल्ट एडल्ट बकरी को सौ ग्राम डेली दाना दीजिए और अच्छा रहेगा।
उससे जो है बकरियों में ग्रोथ अच्छे तरीके से होता है।
हाँ, ग्रोथ आएगा, चमक आएगा शरीर में, सब तरह का बात हो जाता है सूखा दाना देने से।
तो ये सब दोस्तों मैनेजमेंट ऐसे करके आपको रखना होता है। आप सेवेंटी परसेंट जो है हरे चारे का इस्तेमाल कीजिए, थर्टी परसेंट जो है भूसा वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, और आप सौ ग्राम जो है बकरियों के हाइट और वेट के अनुसार देना होता है दाना हो।
जी सर, जी सर, हाइट और सब चीज़ देख के वही कम से कम सौ ग्राम हरा चारा है तो सौ ग्राम कम से देना ही होगा आपको। हरा चारा व्यवस्था नहीं तो दो सौ ग्राम।
और जैसे मेमना वगैरह है जो पाँच चार पाँच महीने के, तो उनको भी सौ ग्राम देना होगा, कम देना होगा।
ना ना, ऐसा बात नहीं है, पचास ग्राम भी दीजिए। हरा घास जितना दीजिए उतना अच्छा है, सूखा चारा कम, दाना कम दीजिए।
और सूखा चारा सर जैसे भूसा वगैरह में दलहनी भूसा दे या गेहूं का भूसा वगैरह भी दे सकते हैं?
ना, दलहनी भूसा दीजिए, गेहूं का भूसा नहीं देना है बकरी को, क्योंकि उसमें खाता चाव से नहीं है।
क्यों?
गेहूं के भूसे में कुछ बकरी को कुछ उसे प्रॉफिट नहीं है, कोई तरह का इंग्रेडिएंट नहीं है उसमें, कोई विटामिन नहीं है, किसी तरह का कुछ नहीं है उसमें। इसीलिए जो वो ज़रूरी है हरा चारा आपको, और सूखा दाना जरूर देना होगा आपको भूसा में, मसूर का, खेसारी का भूसा जरूरी है देना आपको।
और ये सब जैसे आपने सर नेपियर वगैरह लगाया या मान लीजिए दशरथ वगैरह, तो उस इस ये सब कहाँ से उपलब्ध हो जाता है?
ये मंगवाए थे, ऑनलाइन मंगवाए थे, मिल गया था।
ऑनलाइन जो साइट वगैरह का आपने इस्तेमाल किया वहीं से आपने मंगा के और ये सब लगाया था।
ऑनलाइन साइट से ही मंगवाए थे, उसको लगाते लगाते बहुत अधिक कर लिए अपना।
अभी आप जो लगाए हुए हैं, आप आपके पास तो 110 बकरियां हैं, तो आपने कितने एरिया में हरा चारा लगाया हुआ है?
बीस कट्ठे में लगाए हुए हैं, एक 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 बीघा हुआ वो।
तो आपके पास जो 110 बकरियां हैं इसके लिए आपने एक बीघा यानी 20 कट्ठे का जो है एरिया है आपके पास, और उसी में आप हरा चारा लगाए हुए हैं,
जी सर, जी सर, एक एक बीघा काफ़ी है बकरी के लिए, एक सौ बकरी के लिए।
वो पर्याप्त है।
जी सर।
और इसमें चार पाँच वर्ष तक आराम से कोई टेंशन आपको नहीं लेना है।
कोई टेंशन, किसी तरह का टेंशन नहीं है,
कोई लेबर वगैरह भी रखे हुए हैं या सारा जो है मैनेजमेंट आप ही खुद देखते हैं?
कोई लेबर नहीं, सब खुद अपने से करते हैं।
उधर बकरियों का खिलाना पिलाना, यहाँ से हरा चारा ले जाना, सब कुछ वगैरह अकेले ही करते हैं।
टोटल काम पानी पटवन करना हरा चारा का, टोटल काम अपने अकेले करते हैं।
मेरा आखिरी सवाल, जैसे बकरी पालन अगर कोई करें तो आप अपने अनुभव के आधार पे क्या कहेंगे, बकरी पालन से संबंधित एक मैसेज दे दीजिए।
बकरी पालन करने के लिए आपको धैर्य धरना पड़ेगा, तीन साल के लिए आपको उसके लिए वेट करना होगा, तब पेशेंस रखना होगा, वेट करना पड़ेगा, तभी सक्सेस कीजिएगा, नहीं तो नहीं कर पाइएगा।
पेशेंस रखना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर जानकारी देने के लिए और समय देने के लिए।
Thank you sir.
दोस्तों ये है निशिकांत सर, बिहार के भागलपुर जिले में कहलगांव के समीप कैरिया गांव है, वहीं पे सर फार्म किए हुए हैं और काफ़ी अच्छे से इनका फार्म चल रहा है। शुरुआत जैसा कि इनका वीडियो आपने देखा होगा तो शुरुआत जो है दस ब्लैक बंगाल बकरियों से हुई थी, फिर बाद में इन्होंने बर्बरी को एड ऑन उसमें किया और आज जो है इनके पास 110 प्लस बकरियां हैं और टोटल जो है हरा चारा वगैरह आप देख ही सकते हैं, सुपर नेपियर, दशरथ घास, सूडान वगैरह का इस्तेमाल सर करते हैं और ये सब लगाए हुए हैं।
Dasharath.
तो आज बहुत सारा आपका कमेंट आ रहा था, इसीलिए आज हमने सोचा कि इस पर भी एक वीडियो बना लें ताकि जो आपके अंदर जो कंसर्न है, जो आपके अंदर डाउट है, वो आज दूर करने का प्रयास Stellar Farming में किया है। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। फिर भी हो सकता है हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गए, आपके अंदर कोई बकरी पालन से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इस तरह के जो रियल फार्मर हैं उनसे हम वैसे सवाल को साझा करेंगे और आपके इस डाउट को जो है वो दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक या इंस्टा के पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा, अगर यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।